हेलो दोस्तों, ROZGAR HIND में आपका स्वागत है। मैं हूं रिजवान और आज मैं आपको network marketing, M L M, direct selling जिसको बोलते हैं, उसके पांच ऐसे फ़ायदे और पांच ऐसे नुकसान बताने वाला हूं जो शायद आपको अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस अगर नहीं किया तो एक्सपीरियंस करने को मिल सकता है। तो आपको फ़ायदे और नुकसान दोनों देखना है, इसलिए कि network marketing आने वाले टाइम पे एक बहुत ही बड़ी बूम करने वाली इंडस्ट्री है। अगर मैं एफ आई सी सी आई की, फिकी की और के पी एम जी की रिपोर्ट की बात करूं मैं, तो दो हज़ार पच्चीस तक चौंसठ हज़ार पाँच सौ करोड़ का बिजनेस देगी network marketing. ये इंडिया की बात कर रहा हूं मैं। और ये फिकी की रिपोर्ट इसलिए गलत नहीं हो सकती है क्योंकि फिकी एक बहुत पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है। मैं अगर बात करूं तो उन्नीस सौ सत्ताईस में ये एस्टेब्लिश्ड हुई थी गांधी जी के कहने पे। पुरुषोत्तम दास ठाकुर और जी डी बिरला जो बहुत ही बड़े बिजनेसमैन थे, इन्होंने स्टार्ट किया था। और आज ये नब्बे साल पुरानी ऑर्गेनाइजेशन की जो रिपोर्ट बता रही है दो हज़ार पच्चीस तक चौंसठ हज़ार पाँच सौ करोड़ का बिजनेस देने वाली है। इसी वजह से आज लोगों के पास अगर जॉब नहीं है या धंधा खराब हो रहा है तो फाइनली एक ऑप्शन बचता है डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री, जिसको हम चेन ऑप्शन भी बोलते हैं, चेन मार्केटिंग भी बोलते हैं बहुत सारे लोग, चेन बनाने वाला। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि पांच ऐसी बातें जो आपको फ़ायदा भी दिला सकती हैं और पांच ऐसी बातें जिससे आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो आज ये दोनों चीज़ें आपको देखना है। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें चैनल को और बगल में नोटिफिकेशन बेल है उस पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और लाइक करना ना भूले, वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो हम शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। जो पांच फ़ायदे हैं वो कौन कौन से हैं, इसके बाद में मैं पांच बहुत बड़े बड़े नुकसान भी बताऊंगा जो जानना आपको ज़रूरी है, क्योंकि वो नुकसान आपकी लाइफ भी रुइन कर सकते हैं, लाइफ बर्बाद कर सकते हैं आपकी। तो इसलिए फ़ायदे और नुकसान दोनों चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको। सबसे पहला फ़ायदा तो ये है कि network marketing इंडस्ट्री में घुसने के लिए, इसमें एंट्री लेने के लिए, इस पे बिजनेस स्टार्ट करने के लिए ना ही आपको एज की ज़रूरत होती है, ना ही एजुकेशन की ज़रूरत होती है। मतलब इस इंडस्ट्री में वर्क करने के लिए ना ही आपकी उम्र की कोई ज़रूरत है, ना ही पढ़ाई लिखाई की ज़रूरत है, ना काले गोरे की ज़रूरत है, ना जाति धर्म की ज़रूरत है, ना ही उम्र की ज़रूरत है। किसी भी तरीके के लोग हैं। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग आपको ऐसे मिलते होंगे जब आप सेमिनार या कोई ऐसे फंक्शन ज्वाइन करते होंगे जो स्टेज में चढ़ के ये बताते हैं कि मैंने एक क्लास भी पढ़ाई नहीं की है, मीन्स कि मैं अंगूठा छाप हूँ, और वो करोड़ों रुपए कमाते हैं। और ये बात सही है, network marketing में करोड़ों रुपए कमाया जा सकता है, लेकिन इस वीडियो में जो चीज़ें मैं बताऊंगा शायद उसमें से आपको असलियत पता चल जाएगी कि network marketing इंडस्ट्री में करोड़ों रुपए कौन कमाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इसमें अनएजुकेटेड, अनपढ़ लोग भी सक्सेस हो जाते हैं और अच्छी इनकम भी कमा लेते हैं। ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है network marketing इंडस्ट्री में कि आप बिना पढ़े लिखे या आपकी उम्र कुछ भी हो, आप यहाँ पे सक्सेस हो सकते हैं।
दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि इसमें ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट का जो प्रोग्राम होता है पर्सनालिटी डेवलपमेंट का, वो आपको बड़ी बड़ी कॉर्पोरेट कंपनी में भी नहीं मिलेगा। पर्सनालिटी डेवलपमेंट तो ऐसी हो जाती है कि आप सी ई ओ और बड़े बड़े I P S I A S अधिकारी को भी फेल कर देंगे इस तरह से, क्योंकि वहाँ पे ड्रेसिंग सेंस बहुत अच्छा होता है। वहाँ पे जो ट्रेनिंग दी जाती है पर्सनालिटी डेवलपमेंट की, आपको कैसे खड़े होना है, कैसे बात करना है, कैसे अंडरस्टैंडिंग पावर, कैसे कॉम्प्रिहेंशन, आपकी लिसनिंग पावर कैसी होनी चाहिए, स्पीकिंग कैसी होनी चाहिए, आपको क्रॉस क्वेश्चंस कैसे करने हैं, आपको कन्विंस कैसे करना है, आपको सेटिस्फाइड कैसे करना है, आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर कैसे देना है, आपको पेशेंस कितना होना चाहिए, जो सारी चीज़ें आपको ट्रेनिंग का पार्ट है। और ये सारी चीज़ें जब ट्रेनिंग में मिलती हैं तो एक बहुत ही ज़्यादा मेच्योर पर्सनालिटी दिखती है आपकी, क्योंकि वहाँ पे जो network marketing के लोग होते हैं हमेशा आपको ये सजेशन देते हैं आपको टाई बेल्ट और सूट बूट में रहना है, भले ही वो आप पाँच सौ रुपये का कोट पैंट खरीद के पहने, लेकिन रहेंगे आप कोट पैंट में ही। ये सबसे बेहतर चीज़ है और बेस्ट चीज़ है network marketing में। जो ट्रेनिंग का पार्ट होता है वो आपकी पर्सनैलिटी में ग्रूम कर देता है, एकदम पर्सनालिटी आपकी चेंज हो जाती है। आप भले ही गमछा में हो, आप भले ही टॉवल में हो, आप भले ही धोती कुर्ता पहनते हो, लेकिन network marketing में आने के बाद में आपको सिर्फ कोट पैंट और टाई मिलेगी वहाँ पे। ये सबसे बेस्ट पार्ट है network marketing का कि जब आप कहीं पे जाते हैं प्रेजेंटेशन के लिए तो first impression should be the best impression, और your best impression is your dressing sense. तो वहाँ पे आपका ड्रेसिंग सेंस बहुत अच्छा होता है। अब हम आते हैं तीसरे पॉइंट में, लो इन्वेस्टमेंट। आपको कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने के लिए बड़े से बड़ा अमाउंट लगाना पड़ता है। अगर आप सोचिए कि महीने का पाँच लाख रुपए कमाना चाहते हो तो आप अंदाज़ा लगाइए कम से कम पचास लाख रुपए आपको लगाने होंगे, और उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर भी तैयार करना होगा, लोकेशन भी देखना होगा, आपको ऑफिस सेटअप भी करना होगा, आपको स्टाफ भी रखना होगा, सैलरी की भी टेंशन होगी, आपको प्रोडक्ट के लिए मार्केटिंग के बंदे रखने होंगे, और उसके बाद में साल भर वेट करना पड़ेगा क्योंकि वो बिजनेस जो है आपको ग्रो करते करते बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन यहाँ पे आप बहुत ही लो इन्वेस्टमेंट करके इवन कई जगह आप हज़ार रुपए से भी स्टार्ट करते हैं और आप बूम करते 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 बहुत बड़े बिजनेस में पहुँच जाते हैं। जब आपकी रैंक चेंज होती जाती है तो आपका लेवल चेंज हो जाता हो जाता है, उसके बाद आप एक अच्छी पोजीशन पर बैठ जाते हैं, वहाँ जाके एक बड़ी टीम के मालिक भी हो जाते हैं। तो इसमें ये बेनिफिट सबसे बड़ा बेनिफिट है कि आपका इन्वेस्टमेंट बहुत कम होता है, लेकिन आपकी इनकम एक लखपति और करोड़पति आदमी के बराबर हो सकती है। चौथा बहुत ही ज़रूरी पॉइंट है, इस बिज़नेस को आप अपने वर्क के साथ, अपनी जॉब के साथ, अपनी एजुकेशन के साथ भी कर सकते हैं। मीन्स कि अगर आप ये बिज़नेस में इन्वॉल्व हो रहे हैं तो अगर ये दो या तीन घंटे आप पार्ट टाइम इसको स्टार्ट करना चाहें तो भी आप स्टार्ट कर सकते हैं। आपकी एजुकेशन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपके बिज़नेस पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और इवन ये पार्ट टाइम वर्क आपका अपना बिजनेस है, इसको आप चाहें तो किसी दिन ना भी करें, इसको चाहें तो डेली करें। ये बिज़नेस ऐसा है कि आप रोज़ करेंगे तो रोज़ इनकम आएगी। और इस पे एक बेनिफिट और है कि अगर आप चाहें तो परमानेंट भी आ सकते हैं। इसमें आपको कोई रोक टोक नहीं है। आपकी एजुकेशन या आपका जो बिजनेस है उस पर अगर आप नौकरी नहीं कर रहे हैं तो शायद आपके ऊपर ऑब्जेक्शन हो सकता है, लेकिन अगर आप ये network marketing business को तीन घंटे कर रहे हैं, दो घंटे कर रहे हैं, आप या पूरे दिन कर रहे हैं, तो इसमें ना कोई ऑब्जेक्शन है और ना ही कोई प्रेशर होता है आपके ऊपर, क्योंकि ये बिजनेस टोटल ओवरऑल आपकी परफॉर्मेंस पे डिपेंड करता है। आपकी इनकम करने का जज्बा और आपके अंदर जो इनकम की क्यूरियोसिटी है वो कितनी है, तो कितनी इनकम करना चाहते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, इसलिए इसमें कोई भी टाइम का प्रेशर नहीं होता है। और पांचवा बहुत ज़रूरी पॉइंट है, इस बिज़नेस को स्टार्ट करके आप जब स्टार्ट करते हैं तो आपके पास कुछ नहीं होता है, लेकिन आपने तीन साल, चार साल, पाँच साल दिया तो आप एक बहुत बड़ी लग्जरी लाइफ भी जी सकते हैं। इवन आपकी गाड़ियों का जो शौक़ होगा, लग्जरी से लग्जरी गाड़ी होगी आपके पास में, आपके बंगलों का शौक़ होगा, बंगलो भी होता है आपके पास में। आपके पास एक बहुत बड़ी टीम होती है, आपकी रिस्पेक्ट इतनी ज़्यादा होती है, आपकी वैल्यू इतनी ज़्यादा होती है कि जिस जगह पे भी जाते हैं आप, सौ दो सौ लोग आपके welcome करने के लिए खड़े होते हैं। वहाँ पे स्टेज में आपके हाथ में माइक होता है, तालियां बजाने के लिए हज़ारों लोगों की भीड़ होती है। ये लग्जरी लाइफ और ये रिस्पेक्ट शायद आपको किसी दूसरे बिजनेस में ना मिले, इसलिए कि इस बिजनेस में सबसे ज़्यादा मैटर करता है आपकी वैल्यू और आपकी रिस्पेक्ट। ये दिखावे का बिजनेस है, आप जितना भी दिखाएंगे इस बिज़नेस को उतना ही ज़्यादा आपका बिजनेस ग्रो करेगा, उतनी ही ज़्यादा आपकी टीम मोटिवेट होगी, उतनी ज़्यादा टीम में वर्क होगा और उस तरह से और भी लोग मोटिवेट होके आपकी टीम में ज्वाइन होंगे। तो ये बिज़नेस सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल इन सारी चीज़ों के लिए पांच पॉइंट मैंने आपको ज़रूरी बताए हैं, ये पांच पॉइंट हमेशा ध्यान रखिएगा। अब मैं आपको कुछ नेगेटिव पॉइंट्स बताता हूं जो बहुत ज़रूरी हैं network marketing चेन बिजनेस में करने के लिए। Network marketing, M L M, direct selling कहें या चेन बिजनेस कहें, ये सारी चीज़ें एक ही कॉन्सेप्ट को इंडिकेट करती हैं। तो चलिए हम आज बात करते हैं पांच नेगेटिव पॉइंट्स क्या क्या हैं।